Hello guys, welcome back to Pariksha Guru academy. आज लेकर आए हैं फिर से एक बार आपके लिए GA/GK के most important question. Guys, video शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल, व्हाट्सएप ग्रुप और फेसबुक ग्रुप से भी जुड़ जाएँ, ऐड हो सकते हैं, ठीक है। और जब इसका लिंक सारा आपको डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आज मैं शुरू में ही आपके लिए लेकर आया हूँ मोटिवेशनल कोट। चलो देखें मोटिवेशनल कोट क्या कहता है। ये देखिए, ये लेकर आया हूँ मैं। क्या बोलता है? उम्मीदों की कश्ती को डुबोया नहीं करते, मंजिल दूर हो तो थक कर रोया नहीं करते, रखते हैं जो दिल में उम्मीद कुछ पाने की, वो लोग ज़िंदगी में कुछ खोया नहीं करते। कितनी शानदार बात बोली गई है, ठीक है। इस बात को अपने ऊपर इम्प्लीमेंट करो। उम्मीदों की कश्ती को डुबोया नहीं करते, मंजिल दूर हो तो थक कर रोया नहीं करते, रखते हैं दिल में उम्मीद कुछ पाने की, वो लोग ज़िंदगी में कुछ खोया नहीं करते, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखो अपने दिमाग में। चलो शुरू करें पहला क्वेश्चन। चलो शुरू देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या बोलता है। भारतीय संविधान की धारा 356 का संबंध किससे है? राष्ट्रीय आपात से, वित्तीय आपात से, राष्ट्रपति शासन से, या इनमें से कोई नहीं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसके राइट आंसर की बात करें आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, राष्ट्रपति शासन से। आपको पता है अपने कॉन्स्टिट्यूशन में तीन तरह की इमरजेंसी होती है, अनुच्छेद 352, अनुच्छेद 356 और अनुच्छेद 360। 352 जो होती है वो राज्य में, मतलब जो नेशनल इमरजेंसी, जैसे कि भारत पर कोई युद्ध हो जाता है, कोई भी है, मतलब आघात वगैरह हो जाता है भारत में, तो लगेगी आपकी 352, ठीक है। 356 लगती है राज्यों में, ठीक है, जो राष्ट्रपति के द्वारा लगाई जाती है राज्यपाल पे, ठीक है। राज्यपाल इसका मतलब कार्यवाहक होता है। और 360 जो होती है आपकी वित्तीय आपात से संबंधित है, ठीक है। आ गया समझ में? 352 जो है वो नेशनल इमरजेंसी है। चलो आगे बढ़ते देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2। उड़ीसा की राजधानी कहाँ है? कोणार्क, भुवनेश्वर, पुरी या कटक? तो उड़ीसा की राजधानी कहाँ है? इसी क्वेश्चन है, सब लोग इसका आंसर इजीली दे देंगे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, भुवनेश्वर उड़ीसा की राजधानी है। यहाँ, यहाँ के सीएम कौन है? यहाँ के सीएम कौन है? गणेशी लाल, वो नवीन पटनायक। गणेशी लाल कौन है आपके? एक मिनट में बताता हूँ।
पेन गड़बड़ हो जाता है बार बार। सीएम कौन है आपके? नवीन पटनायक, ठीक है, नवीन पटनायक सीएम है। और गवर्नर कौन है? गणेशी लाल, गणेशी लाल जो है वो यहाँ के गवर्नर हैं, ठीक है। नवीन पटनायक जो है वो बीजू जनता दल पार्टी के संबंधित हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड, सिंधु घाटी सभ्यता किस प्रकार की सभ्यता थी? तो सिंधु घाटी सभ्यता किस प्रकार की सभ्यता थी? पाषाण युगीन, ताम्र पाषाण युगीन, कांस्य युगीन या लौह युगीन? तो सब सिंधु घाटी की सभ्यता किस प्रकार की सभ्यता थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कांस्य युगीन सभ्यता थी। क्वेश्चन नंबर फोर, भारत की कौन एक महिला विश्व स्वास्थ्य संगठन के अध्यक्ष बनी? Doctor Sushila Nair, doctor Shanti Roy, doctor Shyama Singh या डॉक्टर शशिकला वर्मा? तो भारत की कौन एक महिला विश्व स्वास्थ्य संगठन की अध्यक्ष बनी? जल्दी से बताओ, कमेंट करो इसका राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, doctor Sushila Nair. अच्छा, डब्ल्यू एच ओ की बात आ गई, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की। तो इसकी स्थापना कब हुई? सात अप्रैल 1948 को, ठीक है। इसकी स्थापना सात अप्रैल 1948 को हुई। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? जेनेवा, स्विट्जरलैंड। और इसके वर्तमान में हेड कौन है? तो टेड्रो अदानोम, टेड्रो अदानोम इसके हेड हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, उड़ीसा राज्य के उच्च न्यायालय कहाँ पर है? कटक, भुवनेश्वर, कोणार्क या पुरी? तो क्या होगा इसका right answer? Option B, Bhubaneswar. अब वर्तमान में कितने उच्च न्यायालय हैं? तो 25। और 25वां उच्च न्यायालय कहाँ बनाया गया आपका? तो आपका बनाया आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश के अमरावती में। क्वेश्चन नंबर सिक्स, शक संवत को कितने भारत में आरंभ किया? किसने आरंभ किया? हर्षवर्धन ने, समुद्रगुप्त ने, चंद्रगुप्त मौर्य ने या कनिष्क ने? तो शक संवत को किसने आरंभ किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कनिष्क ने। और ये कब किया था? अठहत्तर ईस्वी में, ठीक है, याद रखना। शक संवत को किसने प्रारंभ किया? कनिष्क ने, और अठहत्तर ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर सेवन, वाजपेयी ताल को किसने बनाया? शिव कुमार वर्मा, वीरेंद्र कुमार वर्मा, रविशंकर प्रसाद या भीमसेन जोशी?
तो वाजपेयी ताल जो होती है वो आपका तबले में एक तरीके से जैसे कि वो बजाते हैं ना तरह तरह से, तो उसी को ताल बोला जाता है। तो एक प्रकार की वाजपेयी ताल होती है जो उसमें बजाते हैं। तो ये इस किसे, इसे किसने बनाया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, Virendra Kumar Verma. Guys मेरे साथ पढ़ोगे जी ए जी के, यकीन मानिए ऐसे ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे जो आपने सोचे भी नहीं होंगे, मतलब आपकी सोच से भी परे होंगे, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि कोई भी क्वेश्चन आपका छूटे ना। क्वेश्चन नंबर एट, रेलगाड़ी में शताब्दी एक्सप्रेस में शताब्दी का संबंध है, ये बताओ। महात्मा गांधी जी की जन्म शताब्दी, नेहरू जी की जन्म शताब्दी, नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जन्म शताब्दी, अटल जी के नाम जन्म शताब्दी। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नेहरू जी की जन्म शताब्दी। नेहरू जी जब मतलब जब हंड्रेड साल की शताब्दी हुई तब ये शताब्दी एक्सप्रेस शुरू की गई थी। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो इसका, क्वेश्चन का आ जाएगा कहीं ना कहीं क्वेश्चन। जब एग्जामिनर को कहीं क्वेश्चन नहीं मिलते हैं तो वो ऐसे ही क्वेश्चन डालता है। ये क्वेश्चन आया हुआ है प्रीवियस ईयर में लास्ट। क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत में सर्वप्रथम टेलीविज़न का प्रसारण दिल्ली से कब किया गया? 1950, 1955, उन्नीस सौ उनसठ या 1965? तो भारत में सर्वप्रथम टेलीविजन का टेलीविज़न का प्रसारण कब किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उन्नीस सौ उनसठ में। ये उस टाइम में मतलब जैसे कि शैक्षिक और का मतलब जागृत करना प्रोग्राम चलाए जाते थे आधे आधे घंटे के, मतलब शुरुआत हो गई थी। लेकिन अगर पहली बार पूछा जाए टेलीविज़न की शुरुआत कब हुई, मतलब नाटकों वगैरह की, तो उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। हम लोग करके एक नाटक शुरू हुआ था, हम लोग। पहला धारावाहिक सीरियल जो था वो इसी पे चला था उन्नीस सौ चौरासी में, हम लोग। ठीक है, दूरदर्शन पे बहुत सारे सीरियल आते थे, ही मैन, विक्रम बेताल और बहुत सारे सीरियल पहले आते थे, बहुत फेमस किरदार थे ये, Mahabharat, Ramayan. Question number ten, Jagannath मंदिर कहाँ पर स्थित है? जयपुर में, पुरी में, जबलपुर में या बालासोर में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पुरी में। और ये किसको समर्पित है? तो ब्रह्मा के अवतार कृष्ण को ये जो है समर्पित है। ठीक है, याद रखना, पूछ लिया जाता है जगन्नाथ मंदिर किसको समर्पित है, तो ब्रह्मा के अवतार कृष्ण को ये समर्पित है। पुरी मतलब कहाँ पर है आपका? उड़ीसा में। क्वेश्चन नंबर इलेवन, मूल रूप से भगवत गीता किस भाषा में लिखी गई? हिंदी, अंग्रेजी, तमिल या संस्कृत?
तो मूल रूप से भगवत गीता किस भाषा में लिखी गई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, संस्कृत में। और भगवत गीता को लिखा किसने? तो आपका वेद व्यास ने। किसने? वेद व्यास ने। भगवत गीता किसके द्वारा लिखी गई? वेद व्यास के, वेद व्यास के द्वारा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, वर्तमान समय में भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? तो इसमें चौबीस कर दिया, ये पच्चीस होगा। तो कितने उच्च न्यायालय हैं वर्तमान समय में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पच्चीस उच्च न्यायालय। पच्चीसवां उच्च न्यायालय कहाँ बनाया गया आपका? आंध्र प्रदेश के राजधानी अमरावती में। आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती, मतलब अमरावती में, अभी राजधानी नहीं बनी है। हाँ राजधानी है यार, ध्यान से उतर जाता है कभी कभी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, आनंद मठ की रचना किस भाषा में की गई? हिंदी, संस्कृत, बांग्ला या तमिल? तो आनंद मठ की रचना किस भाषा में की गई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बांग्ला भाषा में। और ये किसके द्वारा लिखी गई आनंद मठ? ये आपका बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा लिखा गया। बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा। ठीक है, इसी से राष्ट्रीय गीत भी लिया गया है। जो राष्ट्रीय गीत है आपका वंदे मातरम, वो यहीं से लिया गया। पहली बार राष्ट्रीय गीत कब गाया गया? अठारह सौ छियानवे में कलकत्ता अधिवेशन में। ठीक है, चलो बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की ओर। किसके शासनकाल में सत्रह सौ छप्पन में कोलकाता में ब्लैक होल की घटना हुई थी? सिराजुद्दौला, बाबर, औरंगजेब या अहमद शाह? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, सिराजुद्दौला के काल में ब्लैक होल की घटना हुई थी। अब आपको ये तो पढ़ा दिया, लेकिन अब ब्लैक होल तो ब्लैक होल भी तो बताना ज़रूरी है कि आखिर है क्या। चलिए मैं बता देता हूँ। हुआ क्या था, अंग्रेज जो थे वो धीरे धीरे मुगलिया सल्तनत जो थी वो ख़त्म हो रही थी, ठीक है। और जो नवाब वगैरह होते थे, छोटी छोटी रियासतें थे, इनका जो था वो पावर बढ़ रहा था। फिर अंग्रेज जो थे अब मतलब मुगलिया सल्तनत ख़त्म हो गई तो अंग्रेज़ इनसे परेशान थे, जैसे कि बंगाल का नवाब सिराजुद्दौला, अवध का नवाब, तो हर जगह छोटे छोटे नवाब हो गए, तो अंग्रेज़ इनसे पर, परेशान थे। तो अंग्रेज़ों ने क्या किया, ये एक सैन्य शक्ति बना ली। कहाँ पर? फोर्ट विलियम कॉलेज आपने सुना होगा कलकत्ता में। तो वहाँ पर इन्होंने क्या किया, फोर्ट विलियम कॉलेज में मतलब सैन्य शक्ति बढ़ा ली और सैनिकों को प्रशिक्षण देने लगे। इसी को, इसी घटना को देखते हुए और अपनी फैक्ट्रियाँ वगैरह भी लगा ली अंग्रेज़ों ने, ठीक है। फिर इसी चीज़ को देखते हुए नवाब सिराजुद्दौला ने क्या, उन्हें एक संदेश भेजा कि आप जो है यहाँ से ये सैन्य शक्ति को हटाओ और मतलब फैक्ट्रियों को भी हटाओ, ये चीज़ें हमें दे दो, वापस दे दो भारत, मतलब हमें भारत को।
लेकिन अंग्रेज़ों ने क्या किया, उनकी बात को, नवाब सिराजुद्दौला की बात को अनसुना कर दिया। फिर क्या हुआ, नवाब सिराजुद्दौला को गुस्सा आ जाता है, बहुत भयंकर गुस्सा। फिर ये पचास हज़ार सैनिक, मैं सारी एक एक डिटेल ये इस वजह से बता रहा हूँ ताकि आपको याद हो जाए। पचास हज़ार सैनिक और लगभग पाँच सौ हाथी और पचास तोप, मतलब इतनी सेना लेके गए। पचास हज़ार सेना, पाँच सौ हाथी और पचास तोपें लेकर इन्होंने फोर्ट विलियम कॉलेज पर हमला कर दिया। अंग्रेज़ तो थोड़े से थे, वो आधे से ज़्यादा भाग गए। फिर उन्होंने क्या किया, लगभग दो सौ लोग, हाँ, दो सौ लोग जो थे वो उसके रक्षा के लिए थे फोर्ट विलियम कॉलेज के, ताकि बहुत ज़्यादा भयंकर तबाही मंगाई नवाब सिराजुद्दौला ने। उन्होंने फिर इनकी सेना ने, नवाब सिराजुद्दौला की सेना ने उन्हें अंग्रेज़ों को पकड़ लिया दो सौ को। और एक कमरा था आई थिंक चौदह बाई अठारह उसका चौदह बाई अठारह गज का, ठीक है, छोटा सा कमरा था और दो सौ लोगों को उसमें डाल दिया। उसमें केवल एक ही रोशनदान था और बिल्कुल अंधेरा, मतलब थोड़ा बेसमेंट में था। तो वहाँ पे उन लोगों को सांस आई नहीं, तो वो क्या हो गए, मर गए, ठीक है। लगभग एक सौ तेईस लोगों की मृत्यु हो गई थी। कितने, एक सौ तेईस अंग्रेज मारे गए थे उसमें बंद कमरे में। इस बात से अंग्रेज बिल्कुल मतलब सहम गए थे। अंग्रेज़ों का समझ लो एक हिसाब से बंग काफ़ी सालों तक अंग्रेज़ जो है वो वहाँ पर आए ही नहीं थे कलकत्ता में, कि सिराजुद्दौला के मतलब इतना वो हो गया, अंग्रेज़ मारे गए, कोई सैनिक नहीं आता था। फिर रॉबर्ट क्लाइव आता है, तो आपको पता ही है, उसके बाद से रॉबर्ट क्लाइव आता है और फिर नवाब सिराजुद्दौला से लड़ाई होती है। सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध होता है, जिसमें क्या होता है आपका वो हार जाते हैं, इनका जो दामाद होते हैं मीर जाफ़र, वो मिल जाते हैं अंग्रेज़ों से। अंग्रेज़ों को पता था कि हम भारत में किसी से, किसी भी राजा से जीतना बहुत मुश्किल है, कि भारत में जितने भी राजा हुए, चाहे मराठों से चाहे मुग़ल से, कितने भी राजा हुए कहीं के भी, तो वो सब शक्तिशाली होते हैं। लेकिन अंग्रेज़ एक चीज़ बहुत अच्छे से जानते थे कि इन्हें जो है धर्म के नाम पे बांट दो या फिर इनके किसी बंदे से मिल जाओ, तभी जो है आप अटैक कर सकते हो। उसके पास जब उसने नवाब रॉबर्ट क्लाइव ने प्लासी के युद्ध में लड़ाई हुई थी, इनके पास बीस हज़ार पचास हज़ार से ज़्यादा सैनिक थे नवाब सिराजुद्दौला, लेकिन इनका जो सेनापति था और दामाद भी था मीर जाफ़र, वो रॉबर्ट क्लाइव से मिल जाता है, इस वजह से ये हार जाते हैं। उसी के बाद से अंग्रेज़ों का जो आधिपत्य होता है वो शुरू हो जाता है। फिर अंग्रेज़ नहीं डरते हैं और पूरे भारत पर शासन कर लेते हैं। आगे समझ में, मैंने पूरी कहानी समझा दी ए टू जेड, क्या हुआ था क्या था। तो ये एक हज़ार एक सौ तेईस जो सैनिक मारे गए थे उसी को ब्लैक होल की घटना कहते हैं। चलो वीडियो थोड़ी लंबी हो गई, कोई नहीं, बताना ज़रूरी था। इससे क्या हो जाता है ना, थोड़ा सा कहानी टाइप से याद जल्दी हो जाता है, इस वजह से मैंने बताया आपको। Question number fifteen, God of small things के लेखक कौन है? तस्लीमा नसरीन, अरुंधति राय, एनी बेसेंट या किरण बेदी? ये आपकी बांग्लादेश की लेखिका है तस्लीमा नसरीन, बहुत फेमस इनकी गज़लें वगैरह भी आती हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स का अरुंधति रॉय, जो कि ये भारतीय लेखिका हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, अयोध्या किस नदी के किनारे स्थित है? गंगा, यमुना, गोमती या सरयू? तो गंगा किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सरयू नदी के किनारे स्थित है। आपका लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? तो लखनऊ आपका है गोमती नदी के किनारे स्थित है। ठीक है, याद रखना, लखनऊ आपका किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, भारत, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? वेवेल राजगोपालचारी, लॉर्ड माउंटबेटन या लॉर्ड रिपन? तो स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लॉर्ड माउंटबेटन, जो कि स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। अगर ये पूछा जाए स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे, तो आपके थे राजगोपालचारी। क्वेश्चन नंबर एटीन, द्रवित पेट्रोलियम गैस एलपीजी में किसका मिश्रण होता है? तो किसका मिश्रण होता है एलपीजी में? एलपीजी की फुल फॉर्म क्या होती है? लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। ठीक है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस एलपीजी की फुल फॉर्म होती है। L I Q I P I F I E D, liquefied, liquefied petroleum gas. ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, ए और बी दोनों, ब्यूटीन और प्रोपेन। ठीक है, अच्छा एक चीज़ बताइए, सीएनजी में कौन सी गैस होती है? सीएनजी की फुल फॉर्म क्या होती है? कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। इसमें होती है आपकी मीथेन और ईथेन। ठीक है, मीथेन और एथेन। ठीक है, नोट कर लेना ये, चाहे लिख लेना आराम से। सीएनजी में जो आपकी होती है वो मीथेन और एथेन होती है, और एलपीजी में आपकी आपकी ब्यूटेन और प्रोपेन। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, अंतर्राष्ट्रीय अपराधी police संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? Geneva, London, France, Lyon France या न्यूयॉर्क? तो कहाँ पर है इसका राइट आंसर बताओ। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, लियोन फ्रांस में, अंतर्राष्ट्रीय अपराधी police संगठन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, यूएसए का राष्ट्रीय खेल क्या है? क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी या बेसबॉल?
तो यूएसए का राष्ट्रीय खेल क्या है? नेशनल गेम। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, बेसबॉल। अब भारत का कौन सा है? हॉकी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, कौन सा सदन कभी विघटित नहीं होता है? लोकसभा, राज्यसभा, दोनों या इनमें से कोई नहीं? तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, राज्यसभा। राज्यसभा कौन से आर्टिकल में आती है? अस्सी, और लोकसभा आती है इक्यासी में। और संसद कौन से में आती है? संसद तो आपकी आती है उनासी में। गाइस देखिए, मुझे पता है कि आपको ये अच्छे से पता है, लेकिन मैं फिर भी बताता हूँ कि एक बार नहीं, दो बार नहीं, आपके कम से कम दस बार सुनने से एक चीज़ तो समझ में आ ही जाएगी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कित, कितने वर्षों का होता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इजी क्वेश्चन है, ऑप्शन बी छः वर्ष का। और हर दो वर्ष में क्या होते हैं राज्यसभा के? वन थर्ड जो सदस्य होते हैं वो क्या होते हैं? रिटायर होते रहते हैं। Question number twenty three, Fatehpur Sikri का निर्माण किसने करवाया था? बाबर ने, हुमायूं ने, अकबर ने या शाहजहां ने? अब बुलंद दरवाज़ा कहाँ पर स्थित है? तो वो भी फतेहपुर सीकरी में ही स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अकबर ने। पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी के आसपास जो था अकबर ने फतेहपुर सीकरी का निर्माण करवाया था। ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, भारत में थियोसॉफिकल सोसाइटी का मुख्यालय अठारह सौ बयासी में कहाँ पर स्थापित किया गया? कोचीन में, रामेश्वरम में, अड्यार में या तंजौर में? तो भारत में थियोसॉफिकल सोसाइटी का मुख्यालय कहाँ पर स्थापित किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अड्यार में। ये आपका कहाँ पर था? मद्रास में उस टाइम। ठीक है, इसका मुख्यालय था मद्रास, चेन्नई में वर्तमान में। ठीक है, अड्यार मद्रास चेन्नई में। अच्छा, ये आपका वर्ल्ड में किसने स्टार्टिंग की थी इसकी? तो 1875 में जो था वर्ल्ड में, चलो मैं बता देता हूँ एक बार, ये क्वेश्चन आ जाता है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले थियोसॉफिकल सोसाइटी का मतलब ये था, ये सारे धर्मों को लेकर एक प्रवचन देते थे, मतलब हिंदू, मुस्लिम, सिख, जैन, सभी धर्मों के मिला के ये प्रवचन दिया करते थे। उसी को इन्होंने एक थियोसॉफिकल सोसाइटी बना दिया। ठीक है, आगे समझे, मतलब आसान भाषा में मैंने समझा दिया, हालांकि बहुत चीज़ें होती हैं इसमें। तो ये मतलब लोगों को अच्छे से रहना, एकता बनाए रखना, ये सारी चीज़ें समझाते हैं। इसका सबसे पहले शुरुआत हुई 1825 पचहत्तर में मैडम ब्लाटस्की और कर्नल कर्नल अर्नोल्ट द्वारा 1875 में न्यूयॉर्क में की गई। किसके द्वारा? मैडम ब्लावत्स्की और कर्नल अर्नोल्ड द्वारा 1875 में की गई। ठीक है, और भारत में किसके द्वारा की गई? तो भारत में आपकी की गई थी एनी बेसेंट के द्वारा अठारह सौ बयासी में, जो अड्यार मद्रास में स्थित था हेडक्वार्टर इसका। आगे समझ में? अब थियोसॉफिकल सोसाइटी तो आपने पढ़ा होगा, लेकिन इसे पता नहीं होगा कि है क्या थियोसॉफिकल थियोसॉफिकल सोसाइटी, वो मैंने आपको बता दिया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, जहांगीर के दरबार में पक्षियों के चित्र बनाने वाला महान चित्रकार कौन था? अब ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आप नोट कर सकते हैं, ऐसे क्वेश्चन आपको नहीं मिलते हैं। हसन अली, मंसूर, जुबैद या फिर अंसारी। तो जहांगीर के दरबार में पक्षियों के चित्र बनाने वाला महान चित्रकार कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मंसूर, जो कि महान चित्र पक्षियों के चित्र बनाने के लिए फेमस था। ऐसा बोलते हैं, मैंने पढ़ा था कि ऐसे चित्र बनते थे कि एकदम थ्री डी टाइप का होता है ना, रियल लगता है, तो रियल लगता था चित्र जो। Question number twenty six, Hopman cup का संबंध किस खेल से है? क्रिकेट, हॉकी, बैडमिंटन या टेनिस? कुछ बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर आप बात नहीं करते, कमेंट पढ़ते नहीं हो। अरे भाई सबके कमेंट पढ़ते हैं, बट क्या है कि अगर पढ़े आप आपसे बात करने लगेंगे तो फिर पढ़ाएंगे कैसे? अब मैं हर चीज़ आपको बताता हूँ, मुझे ध्यान रखना पड़ता है, कभी कुछ का कुछ निकल जाए ये भी ध्यान रखना पड़ता है। ठीक है, किसी दिन बात होगी अपनी लाइव चैट पे, मैं लाइव आऊँगा किसी दिन, फिर देखना ही रहा, फिर बात करते हैं आराम से। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स बताइए, हॉफमैन कप का संबंध किस खेल से है? क्रिकेट से, हॉकी से, बैडमिंटन से या टेनिस से? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, टेनिस से। अब आप मालूम है कैसे याद कर सकते हो हॉफमैन कप? अब ऐसे तो भूल जाओगे, बहुत सारे कप होते हैं। तो टेनिस आपने देखा होगा, मतलब ज़्यादातर क्या होता है, हाफ नेकर में ही खेला जाता है। कभी आपने देखा पैजामा पहन के, लोअर पहन के खेला जाता है टेनिस? नहीं खेला जाता। ठीक है, बैडमिंटन भी ऐसे खेला जाता है, लेकिन आप मतलब एक सोच सकते हैं, इमेजिन कर सकते हैं। तो हाफ नेकर में खेला जाता है तो हाफ मैन, इस तरीके से टेनिस याद कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, क्यू शब्द का संबंध किस खेल से है? टेनिस, क्रिकेट, बिलियर्ड्स या फुटबॉल? तो क्यू शब्द का संबंध किस खेल से है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बिलियर्ड्स। और इसे बिलियर्ड्स एक और भी होता है पूल, जो अब बड़ी सी टेबल होता है, स्टिक से खेला जाता है, मूवीज़ वगैरह में दिखाते हैं बहुत ज़्यादा। तो वो पूल जो होता है ना, ये स्टिक से खेला जाता है, गेंद पे मारते हैं, ग्रीन कलर की उस पर मैट बिछी होती है टेबल पे बढ़िया करके, तो पूल और बिलियर्ड्स जो होता है वो एक ही गेम होता है, तो इसमें एक क्यू शब्द का यूज़ होता है, शायद स्टिक विस्टिक कुछ गड़बड़ होती है तो उसे क्यू बोलते हैं, ठीक है। तो क्यू शब्द का संबंध किससे है? पूल और बिलियर्ड्स से। होता एक ही गेम है बट अलग-अलग तरीके से खेला जाता है, तो बिलियर्ड्स और पूल बोल दिया जाता है। Question number twenty nine eight, neutron bomb का आविष्कार आविष्कारक कौन है? Jahangir Bhabha, Albert Einstein, Samuel Cohen या केपलर या केपलर। तो न्यूट्रॉन बम का आविष्कारक कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सैमुअल कोहेन, जो कि न्यूट्रॉन बम का आविष्कारक था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, माचिस की तीली में किसका प्रयोग किया जाता है? पीली फास्फोरस, लाल फास्फोरस, सफ़ेद फास्फोरस या भूरा फास्फोरस? जो माचिस की तीली पे मतलब काला काला पदार्थ लगा होता है वो फास्फोरस होता है, लेकिन वो कौन सी फास्फोरस होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, लाल फास्फोरस। क्वेश्चन नंबर थर्टी, डेंगू बुखार किसके कारण होता है? एडीज मच्छर, तितली, चमगादड़ या इनमें से कोई नहीं? तो डेंगू बुखार किसके कारण होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, एडीज मच्छर। एडीज इजिप्टी मच्छर होता है, इसका पूरा नाम होता है एडीज इजिप्टी मच्छर। जब काट लेता है तो डेंगू बुखार हो जाता है। अगर कभी-कभी पूछा जाता है मलेरिया, मलेरिया जो होता है वो किस मच्छर के काटने से होता है? हालांकि मलेरिया जो है वो उसकी वजह से नहीं होता है, वायरस विषाणु की वजह से नहीं होता है, ये वायरस नहीं है, ये वायरल बीमारी नहीं है, लेकिन ये किसकी वजह से होता है? ये प्रोटोजोआ रोग होता है मलेरिया। लेकिन ये होता किसकी वजह से है? तो मादा एनाफिलीज, मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है। मादा एनाफिलीज, मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से मलेरिया रोग होता है। चलो बढ़ते हैं आगे। देखो मैं बोलता रहता हूँ, कोई ये स्पेलिंग और इस पर ध्यान मत दिया करो, अब आप बड़े हो, ये नहीं कि स्पेलिंग ध्यान दे रहे हैं कि सर स्पेलिंग गड़बड़ कर दी, ऐसा कुछ नहीं है। आप जो है वो चीज़ों को समझना सीखो, स्पेलिंग गलती हो कुछ भी हो, मतलब एकदम जो इस फोकस पे होना चाहिए, क्वेश्चन हल करने पे होना चाहिए तो उसी पे होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, बुढ़ापा रोकने की औषधि है। ये क्वेश्चन कितने लोगों ने पढ़ा था? सेस्टेरिन, पैरासीटामोल, निकोलॉइड या एम्पीसिलिन?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सिस्टेरिन। ये एक प्रकार की औषधि बनाई गई है, मेडिसिन बनाई गई है। इसमें आपका विटामिन सी होता है, विटामिन ए होता है, काफ़ी सारे विटामिन्स और प्रोटीन, आई थिंक प्रोटीन भी मिलाया जाता है, मिनरल्स भी होते हैं इसमें, तो मिला के एक मेडिसिन बना दी गई है, ठीक है। तो बुढ़ापा रोकने की औषधि कौन सी होती है? सिस्टेरिन। क्वेश्चन नंबर 32, अरावली पर्वतमाला किस श्रेणी की पर्वतमाला है? मोड़दार, ज्वालामुखी, बिरशोत या फिर अपशिष्ट। इसे इंग्लिश में बोलते हैं रेजिड्यूल, ठीक है, अपशिष्ट को बोलते हैं रेजिड्यूल। इसका मतलब होता है इस पे पानी और घास, हवा, धूल मिट्टी से ये बिल्कुल, जब पानी आता है, धूल आती है, मिट्टी आती है, तो ये पहाड़ बिल्कुल चिकने हो जाते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, अरावली पर्वत किसकी श्रेणी की पर्वतमाला है? तो इसका अपशिष्ट पर्वत की, ठीक है, इसमें इंग्लिश में से रेजिड्यूल माउंटेन्स बोलते हैं, ठीक है। ये बिल्कुल चिकनी पर्वतमाला होती है। और भी इसके बहुत सारे उदाहरण हैं, जैसे पारसनाथ हो गया, राजमहल की पहाड़ियाँ हो गया, और नीलगिरी की पहाड़ी हो गई दक्षिण भारत में, और पैलाकोंडा की पहाड़ी हो गई। ये सब अरावली का उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर 33, तीसरे अंपायर नियम के प्रथम शिकार कौन सा खिलाड़ी बना? सईद अनवर, स्टीव वॉग, राहुल द्रविड़ या सचिन तेंदुलकर? तो तीसरे अंपायर के नियम के प्रथम शिकार कौन सा खिलाड़ी बना? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सचिन तेंदुलकर। एक बात बताऊँ मैं, सचिन तेंदुलकर जिन्हें क्रिकेट का भगवान कहा जाता है, इनों के इनकी ऐसे ऐसे रिकॉर्ड हैं जो कोई भी नहीं तोड़ सकता। एक रिकॉर्ड ऐसा है, शायद न्यूजीलैंड यानी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे क्रिकेट हो रहा था, तो इन्होंने 3 बार लगातार 1999 पे आउट हुए हैं, ठीक है। अब तीसरे अंपायर के प्रथम शिकार खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर, अब ये रिकॉर्ड तो मुश्किल ही, अब तोड़ ही नहीं सकता कोई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 34, ध्वनि से संबंधित अध्ययन क्या कहलाता है? एकॉस्टिकस, फो, फोनेटिक्स, फिजियोलिस्ट, साइकोटिस्ट। तो ध्वनि से संबंधित अध्ययन क्या कहलाता है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, एकॉस्टिकस। अब मैंने ये कैसे याद किया था, ये नाम बड़ा मतलब कभी-कभी एकॉस्टिकस, एकास्फिकस, मतलब बहुत सारे नाम आ जाते हैं, अब कंफ्यूजन हो जाता है। तो मैंने कैसे याद किया, एकॉस्टिक टिकस मतलब कि टिक टिक बोलेगा, टिक टिक बोलेगा, एकॉस्टिक तो मतलब टिक का ना ये आगे बीच में टिक आया थोड़ा सा, तो टिक टिक बोलेगा तो ध्वनि करेगा, तो ये ध्वनि से संबंधित है, याद हो गया ना। एकॉस्टिक इसमें आपकी क्या पकड़ना है, टिक बोलेगा, तो टिक टिक जब बोलेगा तो ध्वनि से संबंधित है, ईजिली ऑप्शन कर दोगे हल। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव की ओर। गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? वैशाली, राजगीर, पावापुरी या सारनाथ? तो गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option D, Sarnath. Easy question है, हजार बार कर लिया होगा ये तो कम से कम। अच्छा, ये सारनाथ कहाँ पे है आपका? तो ये बनारस के पास है, ठीक है, यूपी में बनारस के पास है, याद रखना। अब एग्जामिनर को ऐसे ही क्वेश्चन मिलेंगे। अब ये तो अब बार बार आ चुका है, अब पूछेगा कि सारनाथ कहाँ पर है, तो आपका बनारस के पास है, यूपी में। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, चाणक्य किसके गुरु थे? चंद्रगुप्त मौर्य, समुद्रगुप्त, अजातशत्रु या हर्षवर्धन? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, चंद्रगुप्त मौर्य के। चाणक्य किसके गुरु थे? चंद्रगुप्त मौर्य के। मौर्य साम्राज्य की स्थापना भी इन्होंने ही मिलकर करवाई थी, चंद्रगुप्त मौर्य के साथ मिलकर, ठीक है। इसके पीछे की एक कहानी है, मतलब चाणक्य जो थे वो एक महान विद्वान थे, अर्थशास्त्र के ऊपर इन्होंने बुक लिखी है इंडिका, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें थी, मैं कभी इनके पीछे की कहानी बताऊंगी कि चंद्रगुप्त मौर्य, मौर्य साम्राज्य की स्थापना क्यों हुई, क्या कहानी थी इसकी पूरी। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, आयकर किसके द्वारा लगाया जाता है? राज्य सरकार द्वारा, केंद्र सरकार द्वारा या ए और बी दोनों द्वारा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, केंद्र सरकार द्वारा। आय जो आयकर जो लगाया जाता है रिटर्न, वो आपका केंद्र सरकार द्वारा लगाया जाता है। Question number thirty eight, TB रोग के रोकथाम के लिए कौन सा टीका लगाया जाता है? एमएमसी, डीपीटी, पीएनसी या बीसीजी? अच्छा, टीबी के होता किस बैक्टीरिया की वजह से है? किस बैक्टीरिया की वजह से होता है? ट्यूबरक्लोसिस, मैं बता देता हूँ, ये भी क्वेश्चन आ जाता है। ट्यूबरक्लोसिस माइक्रोबैक्टीरियम, माइक्रोबैक्टीरियम, बैक्टीरियम, ठीक है। टीबी जो होता है ट्यूबरक्लोसिस माइक्रोबैक्टीरियम की वजह से होता है।
माइक्रोबैक्टीरियम बैक्टीरिया की वजह से। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option D, B C G. TB की रोकथाम के लिए कौन सा टीका लगाया जाता है? बीसीजी। ये लगभग एट्टी परसेंट, एट्टी से नाइन्टी परसेंट बच्चे में बचपन में लगा दिया जाता है, तो आगे जाके रोकथाम कर देता है। एट्टी से नाइन्टी परसेंट चांस होते हैं, ठीक है। बीसीजी की फुल फॉर्म क्या होती है? बीसीजी की फुल फॉर्म होती है बैसिलस, क्या होती है? बैसिलस कैलमेटे, कैलमेटे, और इसका क्या होता है? ग्यूरिन। क्या होता है? ग्यूरिन, बैसिलस कैलमेटे ग्यूरिन इसकी फुल फॉर्म होती है। अच्छा, आपने डीपीटी सुना होगा, डीपीटी सुना होगा, तो डीपीटी का टीका किसके लिए लगाया जाता है? डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस और टिटनेस के लिए, ठीक है। डीपीटी का तीरा टीका जो होता है वो तीन चीज़ों के लिए लगता है। किस किस के लिए लगता है? ये भी बचपन में ही लगता है, दस माह, चौदह माह, सोलह माह में लग जाता है ये। डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस और टिटनेस के लिए लगता है। डिप्थीरिया मतलब जो गले में, गले को घेरने वाली बीमारी होती है ये, ठीक है, सांस लेने में दिक्कत डिप्थीरिया वो होती है। टेटनेस तो आपको पता है, जो कोई लोहे वाली चीज़ या कुछ भी लग जाए तो वो टेटनेस बन जाती है, ठीक है। और पर्ट्यूसिस जो होती है वो काली खांसी या हुपिंग कफ बोला जाता है। पर्ट्यूसिस जो होती है आपकी कौन सी बीमारी होती है? काली खांसी जिसे बोलते हैं, या खांसी या हुपिंग कफ बोला जाता है। आगे समझ में, ये आप नोट कर सकते हो। मैंने इतनी डिटेल आपको बता दी ना एक मुश्किल से पचास सेकंड में। आप जो है क्या नाम है, किसी भी कहीं भी अगर दूसरे यूट्यूब चैनल है कहीं भी जाते हो तो आपको कोई नहीं बताएगा। मैं आपको इस वे से बता देता हूँ ताकि आपको पता लगे कि हाँ ऐसा भी होता है सर। अब मैं चाहता तो आपको ऐसे ही बता देता कि टीबी का टीका किस लिए लगाया जाता है, बीसीजी ख़त्म हो गया, लेकिन अगर मैंने उसके बारे में डिटेल नहीं बताई तो मेरे पढ़ाने का कोई फ़ायदा नहीं। आप सादा क्वेश्चन तो वैसे ही पढ़ सकते हो, किताब में भी दिए होते हैं, लेकिन ऐसे पढ़ने से कुछ नहीं। किताबों में बहुत सारा मटेरियल दिया है लेकिन फिर भी नहीं पढ़ पाते हो, क्योंकि क्या होता है ना, जब तक कोई समझाता नहीं उस चीज़ को तब तक हम उस चीज़ को नहीं समझ पाते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, भारत भारती के लेखक कौन है? जयशंकर प्रसाद, दिनकर, निराला या मैथिली शरण गुप्त? तो भारत भारती के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मैथिली शरण गुप्त, जो कि भारत भारती के लेखक हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारत का पहला रसायन बंदरगाह है चेन्नई, मुंबई, कांडला या दाहेज, गुजरात? तो भारत का पहला रसायन केमिकल पोर्ट कौन सा है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, दाहेज गुजरात, जो कि भारत का पहला केमिकल पोर्ट है। ठीक है गाइस, वीडियो कैसी लगी लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अपना स्कोर कार्ड आफ्टर वीडियो के बाद ज़रूर बताएं कि सर इतने अब होने लगे हैं। देखो क्वेश्चन क्या है, मैं एक बार जो क्वेश्चन ले लेता हूँ मैं दोबारा चांस ये रखता हूँ कि वो क्वेश्चन ना लूँ, हर बार नया क्वेश्चन लूँ। देखो स्वामी विवेकानंद जी का एक मैंने मतलब वो उन्होंने क्वेट होता है ना मोटिवेशन कोट, उसमें ये दिया था अगर आपको डेली दिक्कतें आती हैं किसी काम को करने में तो समझ जाओ आप सही रास्ते पर हो। अगर आप कोई चीज़ ईजिली कर जा रहे हो तो समझ जाओ आप सही रास्ते पर नहीं हो, क्योंकि आप वो तो आसानी से कर ही ले रहे हो, आप वो काम करो जो आप नहीं कर पा रहे हो। ठीक है, ये बात भी ध्यान रखो। और इसके साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल pariksha guru एकेडमी के नाम से जुड़ सकते हैं सर्च करके, फेसबुक ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल, इनके साथ भी। Guys okay bye.